मामले को लेकर नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा मोतिहारी पहुंचे, जहां उन्होंने शराब कांड में तुरकौलिया के लक्ष्मीपुर के पीड़ितों से मुलाकात की। उन्होंने पीड़ित परिवारों से घटना की जानकारी ली। इसके बाद लक्ष्मीपुर से वो सदर अस्पताल के लिए रवाना हो गए, जहां उन्होंने सदर अस्पताल में बीमार लोगों का हालचाल जाना।
कमजोर अति पिछड़े समाज के लोगों की मौत के जिम्मेवार कौन है? आप क्यों नहीं जांच कराना चाहते हैं? क्यों भाग रहे हैं? इसके पीड़ित परिवार को मुआवजा और रोजगार का में अवसर में भागीदारी क्यों नहीं कराना चाहते हैं?
तो देखिए, पीड़ित परिवारों से मुलाकात करने के लिए विजय सिन्हा उनके घर गए, परिवारों से मुलाकात की और हालचाल जाना है जो लोग अभी बीमार हैं। रंजीत हमारे साथ ज्यादा जानकारी लिए जुड़ गए हैं। रंजीत, इस घटना में जहरीली शराब कांड में अब तक कितने लोगों की मौत हो चुकी है और जिनका अभी फिलहाल इलाज चल रहा है उनका किस तरीके से इलाज चल रहा है और उनकी क्या स्थिति है, पहले तो अपडेट दें आप।
बता दें कि जहरीली शराब से लगभग 30 लोगों की मौत हो चुकी है। लगभग 14 से 15 लोग सदर हॉस्पिटल में एडमिट हैं, जिनका इलाज चल रहा है। तो जब हम लोगों ने डॉक्टर से बात की तो डॉक्टर बताया कि सबका स्थिति अब सामान्य है, उसी को उन सब सामान्य है, लेकिन तब तक प्रतिपक्ष के नेता विजय सिन्हा मोतिहारी पहुंचे। मोतिहारी पहुंचने के बाद उन्होंने लक्ष्मीपुर गांव में जाए, जहां पीड़ित परिवार से मिलकर हाल जाना और उन लोगों की मौत जहरीली शराब से हो गई।
विजय सिन्हा ने पीड़ित परिवारों को क्या आश्वासन दिया रंजीत?
विजय सिन्हा बोले कि हम जब पीड़ित परिवार रोने लगे तो उन्होंने कहा कि हम सरकार से बात करेंगे, जितना से जितना मुआवजा हो मुआवजा देने के लिए। सबसे बड़ी बात है कि जो दो परिवार में मौत हो गई है, उस दोनों परिवार में यही मई में उनकी लड़की का शादी था, तो अब उनके परिवार रोने लगे तो उनके साथ
और रंजीत देखिए, पुलिस प्रशासन का कहना था कि इसमें कुछ लोग जो मरे हैं वो डायरिया की वजह से मरे हैं, फूड पॉइजनिंग की वजह से मरे हैं, लेकिन जब तहकीकात की गई इसके बाद क्या सामने निकल कर आया है कि जितने लोग भी मरे हैं वो शराब पीने की वजह से ही मरे हैं या फिर सच में इसमें डायरिया और फूड पॉइजनिंग से भी मरने की कोई लोग हैं इसमें?
कि नहीं। जब हम लोग फिर आज गांव में गए, वहां लोगों से मिला तो लोगों ने कहा था कि जितने लोग पिए थे वो सब लोग एक क्या उसका देहाती जो पाउच होता है, वो सब लोग पाउच पिए थे। पाउच पीने के लगभग एक दिन के बाद सारे लोगों का स्थिति खराब हो गया। किसी का आंख का रोशनी खत्म हो गया, किसी के सर में और पेट में दर्द होने के कारण जब उनकी हालत खराब होने लगी, उसके बाद उनके परिवार यहाँ।
रंजीत, आप नजर बनाए रखें इस खबर पर। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारियों के लिए।